Hey everyone, how are you all. So कैसे हो आप लोग? सो, जिस बुक की हम बात करने जा रहे हैं वो बुक लिखी है Shuchi Singh Kalra ने और इस बुक का नाम है a cage of desires. So video शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, ऐसी बहुत सारी अच्छी अच्छी बुक्स है जो हम लोग एक्सप्लेन करते हैं। अगर आपने वो वीडियोज़ अभी तक नहीं देखी हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो, वहाँ पे आपको बहुत अच्छी अच्छी पूरी बुक्स हैं जो एक्सप्लेन कर रखी है वो मिल जाएंगी। और जो लोग हमें मॉनिटरी सपोर्ट करना चाहते हैं ताकि हम चैनल को और अच्छे से ग्रो कर सकें, आप जो ये स्क्रीन पे क्यू आर कोड देख रहे हो आप इसका यूज़ कर सकते हो ताकि आप हमें मॉनिटरी सपोर्ट कर सको। सो वीडियो शुरू करने से पहले ना मैं आपको इस बुक का थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूँ कि ये बुक है किसके बारे में। सो ये कहानी है एक फ़ीमेल की जिसका नाम है renu. और जो renu है ना उसने हमेशा से ही प्यार के लिए, सिक्योरिटी के लिए, और वो ना बहुत ज़्यादा तरसती थी कि उसकी ज़िंदगी में भी ये सब चीज़ आए। लेकिन जो उसकी बोरिंग शादी थी ना, उसको ऐसा लगता था कि भाई जो प्यार है, जो शादी है ना, उसका मतलब ही यही होता है। जबकि दूसरी तरफ एक थी maya, जो कि एक बहुत सक्सेसफुल ऑथर थी और वो ना जानी जाती थी अपनी बड़ी इरोटिक किस्म की किताबें लिखने के लिए। इन दोनों औरतों के बीच में कॉमन क्या था और कैसे इन दोनों औरतों की ज़िंदगी आपस में टकराने वाली थी। जो renu की तमन्ना थी कि उसको भी प्यार मिले, कोई उसको उसका साथ मिले किसी का, उसको ना एक ऐसी जर्नी पे लेके जाता है जहाँ पे वो खुद को एक्सप्लोर करती है बहुत सारी चीज़ें और उसको ना बहुत सारे जवाब मिलते हैं जो वो खुद से जानना चाहती थी। और वो जो उसके अंदर के शैतान होते हैं ना, वो उन सबसे लड़ती है और वो ना अपने आप को फ्री कर लेती है, जो कि होते हैं acageofdesires से। सो, सबसे पहले बात करते हैं ना इसके prologue की। prologue बेसिकली एक बुक का स्टार्टिंग का पार्ट होता है जहाँ पे आपको थोड़ी सी बताया जाता है कि स्टोरी कैसे शुरुआत हुई है। अब जो renu होती है ना, वो दरवाजे पे आके कहती है, Anisha खाना तैयार है। जो renu थी ना वो ऐसे इंस्टेंसेस को बहुत अच्छा मानती थी, क्योंकि जो उसके बच्चे थे ना वो गर्मियों की छुट्टी में उससे मिलने आया करते थे पहाड़ पे, क्योंकि वो पहाड़ पे रहती थी एक छोटे से cottage में। और जो अवी था ना, उसका छोटा बेटा, वो ना बहुत जल्दी बोर हो जाता था क्योंकि उसके पास ज़्यादा कुछ करने के लिए नहीं होता था यहाँ पे। लेकिन जो Anisha थी ना उसको बड़ा अच्छा लगता था अपनी मम्मी के साथ रुकने में यहाँ पे, और वो ना बहुत सारे दिन यहीं पे रुका करती थी। जो माँ बेटी थी ना वो दोनों आराम से बाहर ठंडों की धूप में बैठ जाते थे और घंटों बैठ के एक दूसरे से बातें करते थे। और जो Anisha थी ना वो अपनी माँ को सब कुछ बताती थी। जो mihir था ना वो कई बार इनको ड्रॉप करता था। इनफैक्ट जो Anisha थी ना उसको पता था कि वो उसकी जो मम्मी की रिलेशनशिप है mihir के साथ वो कैसी है, लेकिन उसने ना कभी उस चीज़ को लेकर क्वेश्चन नहीं करा। और उसने कहा ना कि जब भी आप कंफर्टेबल हो जाओ ना तो मुझे बता देना। और एक बार ना renu कोशिश करती है बताने के लिए कि भाई mihir की उसकी ज़िंदगी में मायने क्या हैं। और जो अवी था ना वो ये सुनने के बाद तो बिल्कुल भी खुश नहीं हुआ, क्योंकि वो जो अवी था वो नहीं चाहता था कि जो mihir है वो उसकी माँ के बिल्कुल भी करीब आए। लेकिन जैसे जैसे अवी ने जानना शुरू करा mihir को, वो भी ना उसको पसंद करने लगा। जो renu थी ना उसको पता था कि जो Anisha है ना उसने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा है ताकि इन दोनों की रिलेशनशिप अच्छी हो जाए। जो renu थी ना वो स्माइल करती है क्योंकि उसको पता है कि भाई उसकी बेटी ने उसके लिए क्या किया है और बहुत चालाकी से किया है। और इन दोनों भाई बहनों में ना जो अवी था वो ज़्यादा अपनी मदर को लेकर पॉजेसिव था, जबकि जो Anisha थी ना अपनी माँ से कई महीने बात करने के बाद, बहुत सारी बातचीत करने के बाद ना उसको ये पता चल चुका था कि जो उसकी माँ है ना उसकी भी इमोशनल नीड्स होती हैं। और अभी ना वक्त के साथ ये समझ गया कि जो renu ना उसकी माँ के अलावा एक औरत भी है और उनकी भी ना अपनी फिजिकल नीड्स हैं, इमोशनल नीड्स हैं, प्यार की नीड्स हैं, बहुत सारी चीज़ें।
अब जो Renu है ना वो दोबारा से आवाज़ लगाती है Anisha, लेकिन कोई भी बाहर नहीं आता। वो क्या करती है, लॉन में जाके देखती है ना तो जो उसकी बेटी होती है वो झूले पे बैठी हुई होती है और उसका फ़ोन ना उसके कान पे होता है, उसकी आंखों से ना आंसू आ रहे होते हैं। Renu को पता है ना इस वक्त अभी नहीं बोलना चाहिए, वो चुपचाप वहीं पे खड़ी रहती है। वो उस वक्त तक खड़ी रहती है जब तक उसका फ़ोन ना कट जाए। और बिना कुछ कहे ना जो Renu होती है वो आराम से अपनी बेटी के बगल में जाके बैठ जाती है। जो Anisha होती है ना वो अपनी माँ के गले लग जाती है रोते रोते। और Renu कहती है ना क्या तुम इसके बारे में बात करना चाहती हो? अब जो Anisha है ना वो कहती है एक लड़का है माँ, और ना बड़े हिचकिचा के बोलती है। जो Renu थी ना वो हमेशा अपनी बेटी को कहती थी कि मुझे सब कुछ बताना, क्योंकि उसकी बेटी चौबीस साल की थी और वो आज तक ना कभी सीरियस रिलेशनशिप में नहीं थी, एटलीस्ट Renu को जिसके बारे में नहीं पता था, और ये शायद हो सकता है कुछ स्पेशल हो। अब Renu से बोलती है ना कि तुम्हारी लड़ाई हुई इसके साथ? और Renu ना बहुत एकदम केयरफुल तरीके से ये चीज़ पूछती है, क्योंकि उसको पता है भाई अगर ज़्यादा इंटरफेयर करेगी ना तो उसको भी कहीं Anisha को बुरा लगेगा। अब जो Anisha होती है ना वो कहती है नहीं माँ मेरी उससे लड़ाई हो गई और वो ना मुझे बहुत ज़्यादा हर्ट करता है, कई बार तो वो मुझे जान पूछ के हर्ट करता है, मेंटली इमोशनली, जितना ज़्यादा हो सके। अब जो Renu है ना वो कहती है फिर तुम उसके साथ में क्यों हो, वो तुम्हारी ज़िंदगी में अभी तक कर क्या रहा है? अब जो Anisha है ना वो कहती है क्योंकि मैं उससे प्यार करती हूँ माँ। और ये चीज़ें उसने बड़ी वैसे कही होती है कि भाई मैं उससे प्यार करती हूँ। अब जो Renu है ना उसको सारी यादें ताज़ा होने लगती हैं अर्जुन की, कि कैसे उसकी ज़िंदगी में वो एक वक्त में था, किस तरीके की उसकी यादें थी, और जैसी वो यादें ताज़ा होती है ना उसको लगता है भाई जो उसके पुराने ज़ख्म थे ना वो फिर से हरे हो गए हैं। और वो ये सोचती है ना कि भाई जो भी मेरे साथ हुआ मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी के साथ भी वही सब कुछ हो, क्योंकि एक वक्त पे जो Renu थी ना वो बिल्कुल हेल्पलेस थी और उसके साथ भी पास्ट में बहुत कुछ हुआ था, अपनी बेटी के लिए तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं होने देने वाली थी। अब जो Renu होती है ना कहती है चलो अंदर चलते हैं Anisha, हम लोग अंदर बैठ के बात करते हैं, ठीक है मैं तुम्हें कुछ बताऊंगी। और वो ना क्या करती है Anisha को आराम से उठा के ना अंदर लेके जाती है। अब Renu को पता है कि वो शांत तो बिल्कुल भी नहीं रह सकती, क्योंकि भाई यहाँ पे बात है उसकी बेटी की खुशी की। अब वो क्या करती है ना Anisha के साथ आराम से बैठ जाती है और जो भी उसकी ज़िंदगी में हुआ था, जो भी उसकी ज़िंदगी में आदमी आए थे, वो सब कुछ अपनी बेटी को बता देती है, कैसे रिलेशनशिप में थी, क्या क्या हुआ था, कैसे कैसे किन किन लोगों ने उसको हर्ट करा, बिल्कुल एक एक डिटेल। अब जो Anisha होती है ना वो बिल्कुल बिना कुछ कहे अपनी माँ को अच्छे से सुन रही होती है। अब जो Renu होती है ना कहती है क्या तुम्हें कुछ समझ में आया? अब जो Anisha होती है ना कहती है हाँ माँ मुझे बहुत कुछ समझ में आया और मुझे ना पता चल चुका है कि जो मेरी रिलेशनशिप का फ्यूचर है वो कैसा होने वाला है। अब जो Renu है ना वो थोड़ा सा स्माइल करती है, कहती है दिखाओ लेकिन बताओ मत, यही तो जो सबसे अच्छे स्टोरी टेलर्स होते हैं वो ये करते हैं, है ना। अब भले ये माँ बेटी एक दूसरे के करीब कितने भी क्यों ना हो, लेकिन जो Renu थी ना वो ये नहीं चाहती थी कि भाई सिर्फ मेरे कहने पे मेरी बेटी अपने बॉयफ्रेंड से ब्रेकअप कर ले। फिर वो उसको कहती है ना कि देखो तुम ना अपनी उम्र से बहुत ज़्यादा बड़ी हो Anisha, और तुम हमेशा से थी, लेकिन कभी भी ना और कभी भी ना लेस एक्सपेक्ट मत करना जितना तुम डिज़र्व करती हो। और Anisha के दिमाग में ना यही बात चल रही होती है कि कभी भी लेस एक्सेप्ट मत करना जितना तुम डिज़र्व करती हो।
और ये ना Renu की लाइफ का एक लेसन था जो अपनी बेटी को सिखाना चाहती थी, और उसकी बेटी ना बहुत जल्दी ये बात समझ गई। डिनर करने के बाद ना उसकी बेटी बाहर जाती है कॉल करने के लिए, और जब वो पाँच मिनट बाद वापस आती है ना तो उसके चेहरे पे बहुत बड़ी स्माइल थी। अब Renu क्या करती है ना, अपनी बेटी को गले से लगा लेती है, उसकी आंखों में से ना आंसू आ रहे होते हैं। तो इस नोट पे होती है ये वीडियो खत्म, एंड आई होप सो ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। जो आगे की स्टोरी है ना वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। So stay tune and stay connected.